मुछमद शहजाद शहजाद भी नहीं इस टीम में यह चौका होगे जाए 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 आप सब जानते हो यार आज वेस्टर डी और अफगाने संग का मैच है तो हमें तो आना ही था क्योंकि हमारी आदी ओडियंस जो हमारे चैनल के वो तो डिकेट वाली है तो यार इसलिए हम आगे है इस बार और अभी आप देख सकते हो में फामने यह वाक्स ओफिस यहां पे टिकेट मिल रहे हैं मुझे लगा था कि आज टिकेट मिलेंगी ने लिकिन फिर भी अभी तक टिकेट मिल रहा है और बाकी इसने ओनलाई टिकेट गुद किया उसके ल और अभी चलते हैं हम लोग अंदर जल्दी से क्योंकि सीट्स फोलो जाएंगी जल्दी तो कि यहां पर ऐसा कुछ निए कोई सीट नमबर नहीं होता है आप इसनी जल्दी जल्दी जाओगे अथनी जल्दी आपको अच्छी जीट मिलेगी अपने मन मुताबिद सीट तो यहां पर पार्किंग का एक दिखकत यह कि स्टेडियम से करीब यहां एक से एठेट क कलु मेटर दूर है पार्किंग और पर फीसे देख सकते हो और इसके अलबा यहां पर पार्किंग का रेट मैं बताऊं यहां रेट काफी सही है क्योंकि 20 रुप्य टू-wieler का है और सबसे बड़ी दिक्कत है कि अभी पैदल चलके बहुत जाना है यार क्योंकि एक से डेल किमेटर जाना पड़ेगा तो वाई है मेरे पीछे देख रहे हो आप गेट नंबर चार पर भीड लगी हुए और यहीं से मुझे एंट्री करनी है तो अभी एंट्री तो हो नी रही है तो मैं का वाँ खड़े होने कोई पाइदा नहीं है तब लड़के लोग चिला रहे हैं अम भी जाएंगे अभी अं करने में जो सिक्योर्टी चेक हुआ ना मुझे लग रहा था कि मैं बस किसी इंडिया से कहीं बाहर जा रहा हूं इस तरह का सिक्योर्टी चेक हुआ है और पहली बार मैं देख रहा हूं यार इतना मतलब जो मेंशन था टिकेट में कि यह लेकर नहीं जाना है वो सब हम नहीं लेकर आएं लेकिन फिर भी कम से कम 6-7 बंदों ने मेरी चेकीन करी है और म जो कि कापी खुचरत बना हुए और अब हम लोग चल रहे हैं अंदर फिर देखते हैं आप ये भारत रत मिश्री अटल विहारी वाचपई एकाना क्रिकेट स्टेडियम तो चलते हैं अंदर और देखते हैं बाई कुछ आवाज है आ रही है हुझे अंदर चल के देखते है सरे एक मिट बाई बेया एक मिट बाई बेया एक मिट बास अरे पीछे है टूंगस कैसे कि दूमों फावाज मिट पार देखेते हैं उडर पाया कंद सके दैफ दसे अरे दूम हाज है नहीं है अब तर सो मुषे है ने कीि mines 상ी है था करे। तो फाइनली हम आ गए हैं स्टेडियम के अंदर और यह आप मेरे पिछे देख सकते हो स्टेडियम और यहां पर हो रही है प्रेक्टिस और यह सामने अगर आपको देख रहा हो यह राशिद भाई और उसके साथ में भी मौमद नभी और फ्लॉड लाइट्स वो स्क्रीन आप देख रहे हो लाइन अप होता हुआ और सारी टीम्स प्रेप्यार होती हुए अपने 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 नेशनल आंथम के folg यह है आंव के के सुम माइब के सानंदी ओर शेंदनी आख survived झ्छलेगी ऑ्ष बन्यार जय को दिर वे पेपर गाते हैं चोंहा हो गया भी रोगलिया भी रोगलिया बसका लिया भी जब्वा वाध्स प्स्थ इंडिया आजा देखाना देखाना देख सकते हैं और यहां से जो व्यू आ रहा है ना उसकी तो बाद ही आप देख सकते हैं और आप क्राउड भी देख सकते हो यार काफी फिठाक मात्रा में लोग लेकिन उतने नहीं लेकिन फिर भी काफी लोग है और मुझे लगता है कि T20 जीन होगा उस दिन यहां पर और भी जादा भीड होगी और आपको मैं दिखा दू इस साइड में आप देख सकते हैं स्टेडियम का व्यू बहुत ही फुप्सूरत और सामें वो साइब स्टीन लग लेकिन फिर भी यार बहुत ही जवदास आ रहा है यहां कासकर के टॉफ लोग खड़े इसके पीसे वाल है और कुछ भी नहीं है तो स्टेडियम यार बहुत ही खुप्सूरत बनाओ है और बस यहां पर यह है कि थोड़ी से अभी गंदेगी है यहां पर किकिन यहां कोई ब बहुत है कि यहां कि वेस्ट अडिया सो बर्लिंग कर रही है और अफगानिस्तान वाले उतना मारते नहीं है उनके पास प्लेयर नहीं है मदब जो MS क्या नाम है उसका? MS मूमभाशेजाद अब शहबाब भी नहीं है स्टीम में ओ यह चौका फार यह चौका होगी जो चौका है यह यहां चौका होगी है चला यह बोगन क्याप्चेरो रहा पहला चौका इस मैच का तो तो ठोल बैजर है पीछे और यह वाला जो यहां पर डगाउट है उनका अफगानिस्तान का लोगार उसके बगल में वेस्ट इलीज का है और मार रहे है भाई कि यहां वारत क्या है तो ही लॉंडन मारना शुरू कर दिया अग्डम खड़िके रुपते हैं एक वो दो ओवर और देखते हैं कैसा चलो तो बहुत पहला थाड़ पाय रिव्यू यह लोग रीप्ले नहीं दिखा रहे हैं भाई यह गलत है मैस्ट अभी कंटीनु है और पाइस ओवर हो गया है और मैं आप निकल रहा हूँ कि मुझे विश्टाम है और आप एक बार पिर से मैस्ट का व्यू ले सकते हो आप आप आएंगे T20 में यह देखो तक के लिए भाई यह देख लो थोड़ा से स्टेडियम अंदर से आप इंडिया का मैस्ट होगा तो बहुत खतरनाग वाले स्टाल लगेंगे सारे तो यह अगर वीडियो पसंद आये तो यह लाइक कर देना मैं कोशिश करूंगा कि को अगर कोई फ्रेंड आया तो मैं दुबारा से होंगा और कि किसी और वंडे में और आपको सीट्स कभी अंदराजा हो गया तो कहां बेढ़ना यह थोड़ा सा देखनेंगे वैसे डेरस वाले टिकाटी बेस्ट है कहीं चले और कोई दिक्कत नहीं है तो तक लिए भाई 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 मिलते हैं किसी और व्लॉग में